पश्चिम उत्तर प्रदेश का शहर मुरादाबाद पीतल नगरी के नाम से दुनिया भर में मशहूर है। मुरादाबाद में बनने वाली पीतल की ट्रॉफी देश भर में एक्सपोर्ट की जाती है, लेकिन अब काफ़ी समय से पीतल नगरी की इस ट्रॉफी की मांग कम हो गई है। मेटल और प्लास्टिक की चाइनीज़ ट्रॉफियों की डिमांड मार्केट में ज़्यादा है। मुरादाबाद के एक पीतल कारोबारी ने चाइनीज़ ट्रॉफियों की बढ़ती मांग को देखते हुए चाइनीज़ ट्रॉफियों की मैन्युफैक्चरिंग मुरादाबाद में शुरू कर दी है। आपको बता दें कि चाइना में मेटल और प्लास्टिक की ट्रॉफियों को तैयार किया जाता है। ये जानने पीतल कारोबारी नीरज गुप्ता चीन पहुंचे, जिसके बाद उन्होंने मुरादाबाद में प्लांट लगाने के लिए चीन से मशीनें खरीदी और चाइना में बनने वाली ट्रॉफियां मुरादाबाद में बननी शुरू हो गई, जिससे चाइना से आने वाली ट्रॉफियों में गिरावट आई। उन्होंने कहा कि चाइना में बनने वाली ट्रॉफी अब मुरादाबाद में उसी क्वालिटी में बनी। वहीं नीरज गुप्ता का कहना है कि जो ट्रॉफियां कारोबारियों को नुकसान पहुंचा रही थी, कहीं ना कहीं अब उसकी भरपाई हो रही है और ट्रॉफी खरीदने वाले ग्राहकों को अब चाइना भी जाना नहीं पड़ेगा, जिससे कि मेक इन इंडिया को बढ़ावा मिल रहा है। इसके अलावा नीरज गुप्ता ने कहा कि चाइना से ट्रॉफी आने से फॉरेन करेंसी बाहर जाती थी और अब फॉरेन करेंसी भी बाहर जानी बंद हो गई है। अब एक्सपोर्ट के जरिए फॉरेन करेंसी इंडिया में आनी शुरू हो जाए। गुप्ता इंडस्ट्रियल मुरादाबाद शहर में एक बड़ा नाम है। यहाँ पीतल की ट्रॉफी तैयार की जाती है, लेकिन काफ़ी वर्षों से पीतल की ट्रॉफियों की डिमांड कम हो गई है और प्लास्टिक की चाइनीज़ ट्रॉफियों की मांग ज़्यादा बढ़ गई है। इसी समस्या को देखते हुए पीतल कारोबारी नीरज गुप्ता चीन पहुंचे। उन्होंने प्लास्टिक और फाइबर की चाइनीज़ ट्रॉफी बनाने के प्रोसेस को समझा और इसके बाद उन्होंने चीन से बारह मशीनें खरीदी और मुरादाबाद में प्लास्टिक और फाइबर की ट्रॉफी बनाने का प्लांट लगाया। अब मुरादाबाद और अन्य राज्य के लोगों को चाइनीज़ ट्रॉफी लेने के लिए चीन नहीं जाना पड़ेगा, बल्कि ये ट्रॉफी मुरादाबाद में उपलब्ध है।
देखिए, मुरादाबाद हमारा ट्रॉफी मैन्युफैक्चरिंग का एक हब रहा है, जो मुरादाबाद से संपूर्ण भारत में और विदेशों में भी ट्रॉफियां सप्लाई करता रहा है। मुरादाबाद से पीतल की ट्रॉफियां बहुत अच्छी अच्छी बन के पूरे इंडिया में और इंडिया के बाहर भी जाती रही हैं। लेकिन बीते कुछ समय से चलन में चेंज आया और चाइना से मेटल की और प्लास्टिक की ट्रॉफियां आनी शुरू हो गई। उनका आयात यहाँ पे होने लगा और जब उनका आयात हुआ तो उसमें ये चीज़ देखी गई कि जो चाइना से आने वाली ट्रॉफियां हैं उनके रेट्स काफ़ी कम थे। रीज़न उसका ये कि उनका जो मेटल है वो आयरन यूज़ करते हैं और आयरन के ऊपर उनके पास में प्लेटिंग के अच्छे प्रोसेस है जो कि हमारे पास यहाँ नहीं है। इस कारण से उनकी ट्रॉफियाँ ज़्यादा बिकने लगी और ब्रास की ट्रॉफियों का धीरे धीरे चलन कम होता गया।
तो अब आपने इस कमी को दूर करने के लिए क्या किया?
इसके लिए हमने ये किया है कि चाइना हम लोग गए, चाइना जाके हमने देखा कि वो किस प्रोसेस से ट्रॉफियाँ बनाते हैं, क्या उनका प्रोसेस है, उस प्रोसेस को समझा और उस प्रोसेस को समझते हुए हमने वो पूरा एक प्लांट जिसमें कि जो फाइबर की ट्रॉफी है उनकी कास्टिंग के लिए डाई मशीनें वगैरह हमने ली और उन वो ही प्लांट जिससे कि वो मेटलाइजिंग करते हैं वो प्लांट हमने लिया। और अब हमने भारत में स्वदेशी जो चाइना से आने वाली ट्रॉफियां थी उनका निर्माण शुरू कर दिया है और जिससे कि चाइना से आने वाली ट्रॉफियों के आयात पे भी असर पड़ा है और लोगों को इंडिया में बनने वाली ट्रॉफियां ही, भारत में बनने वाली ट्रॉफियां ही चाइना की क्वालिटी की उपलब्ध हो रही है।
तो कल माना जाए कि जो बिजनेस का लॉस हुआ है अब वो उसकी कहीं ना कहीं भरपाई हो रही है।
ज़रूर उसकी भरपाई हो रही है और लोगों में भी जो हमारे कस्टमर हैं उनके अंदर भी इस बात का उत्साह है कि वो इस चीज़ को समझ रहे हैं कि चाइना किससे लाने की जगह अब हमें भारत में ही वो ट्रॉफियां मिल रही हैं, जिनसे कि वो मेक इन इंडिया को भी प्रोत्साहन मिल रहा है। हमारे माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी का जो मुहिम है मेक इन इंडिया की, योगी जी की जो मुहिम है यूपी में अच्छी इंडस्ट्रियों को लाने के लिए, तो वो भी पूरी हो रही है और व्यापार पर भी इससे इंडिया के काफ़ी अच्छा असर पड़ रहा है। साथ ही दूसरा एक चीज़ ये हुई है कि जब ट्रॉफियाँ इंपोर्ट होती थी तो फॉरेन करेंसी बाहर जाती थी, अब वो फॉरेन करेंसी भी बाहर जानी बंद हो गई है। और दूसरा हम इसको एक्सपोर्ट में भी लेकर आ रहे हैं, जिससे कि जो करेंसी जाती थी जानी तो बंद होगी ही, फॉरेन करेंसी इंडिया में और आनी शुरू होगी। इस तरीके का हमारा प्रयास है।